वेलकम टू सिक्षा कल्चर आज के इस वीडियो में हम न्यू चीफ जेस्टिस ओफ इंडिया उदै उमेश ललत जी की बायोग्राफी डिसकस करने वाले हैं साथी में हम इनकी अचीफ मेंट्स और इनके ऐसे कौन से डिसीजन्स थे जो इन्होंने एक जच के तौर पे लिए जिसके द्वारा इन्हें चीफ जेस्टिस ओफ इंडिया बना दिया गया तो देश के 49 चीफ जेस्टिस ओदै उमेश ललत जी का जन्म 9 नवंबर 1957 को महरास्ट में हुआ था इन्होंने अपनी बाकालत की शुरुगात 1983 में की इनके पिता यू आर ललत दिल्ली हाई कोट में पूर्व जजज और सुप्रिम कोट में प्रेक्टिस करने वाले एक बरिस्ट बकील ले चुकी है उद्यों मेश ललत जी ने 1983 से 1985 तक वंबे हाई कोट में बकालत की बाद मे 1985 में ये दिल्ली आ गए जिसके बाद ये लंबे समय तक सुप्रिम कोट के बकील के रूप में कार करते रहे और 1986 से 1992 तक ये है अटोर्नी जनरल सौली सोराब जी के साथ भी काम कर चुकी है सुप्रिम कोट में एक बकील के रूप में लंबे समय तक सेवा देने के बाद 13 अगस्त 2014 को इनको सुप्रिम कोट का जज बना दिया गया उदेव में इस ललित को मई 1921 में रास्ट्रिय कानूनी सेवा प्राधी करण के कारेकारी अध्यक्ष के रूप में न्युक्त किया गया देश के केवल दूसरे ऐसे सुप्रेम कोट के जज हैं जिनकी न्युक्ति सीधे बार काउंसिल के सुप्रेम कोट के जज के रूप में हुई थी और फिर चीफ जस्टिस भी बने इनसे पहले 1971 में जस्टिस S.M. सीकरी ही ऐसे चीफ जस्टिस थे जिनको सीधे बकिल से सुप्रेम कोट के जज बनाया गया और फिर 1984 में देश का तेरवा मुख्य नियायदीस यानि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया था अब हम डिसकस करने वाले हैं कि ओदै उमेश ललत जी द्वारा लिये गए को चैती हासिक फैसले जिससे ये इतने ज़्यादा फिमस हुए और इन्हें फाइनली फिर चीफ जस्टिस बनाया गया तो टूजी स्पेक्ट्रम केस इसके बाद जो ट्रिपल तलाग वाला केस था उसकी सुनवाई वाली बेंच की ये हिस्सा थे तो इससे ने काफी प्रसिद्धी मिली जो तीन तलाग का फैसले इन्हों ने सुनाया था इसके बाद पद्मनाप स्वामी पर भी इनके फैसले को पूरे देश में काफी प्रसंसा मिली इसके बाद POSCO ACT में भी इनने काफी एहम भुमिका नवाई ऐसी ACT के फैसले में भी बड़ी भुमिका थी जस्टिस ललित ने अब माननक के मामले में भगोडे कारुवारी विजय मानलिया को चार महिने की सजा दी थी एक important question जो आपके mind में आ रहा होगा कि ये Chief Justice खुदे उमेश ललित जी कितने time duration के लिए भारत के नए Chief Justice रहेंगे तो इसको समझने के लिए हमें पहले समझना होगा जो 48th Chief Justice of India है नयाय मूर्ती रमनना जी ये 16 महीने के अधिक कारिकाल को समाप्त करते हुए 26 अगस्त को अपने पद को छोड़ देंगे यानि कि रेटार हो जाएंगे उसके बाद 27 अगस्त 2022 को नयाय मूर्ती ललित जी को भारत का मुख्य नयाय दीस के रूप में नियुक्ति कर दिया जाएगा और ये 3 महीने के एक कम कारिकाल के दोरान Chief Justice of India आएंगे और 8 नवंबर 2022 को ये रेटार हो जाएंगे यानि कि 27 अगस्त 2022 से 8 नवंबर 2022 तक इनका कारिकाल रहेगा 8 नवंबर 2022 को उदे उमेश ललत जी रेटार हो जाएंगे आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जै हिंद जै भारत